गुड मॉर्निंग दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि B N M U part third का ऑनलाइन फॉर्म भराया स्टार्ट है और फॉर्म आप किस प्रकार से भरेंगे वो भी ऑनलाइन अपना आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन करने के बाद किस प्रकार से स्टेप आता है इनका। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों इसमें जो आप लोगों को वेबसाइट का यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाला है वो है student portal dot B N M U M I S dot in. और दोस्तों हम ये आप लोगों को अपने मोबाइल से ऑनलाइन अप्लाई करके दिखाने वाले हैं, क्योंकि कोई भी साइबर कैफ़े पे जाते हैं तो वहाँ से आपको ज़्यादा रुपया मांगा जाता है। अगर आप यहाँ से अप्लाई कर लेंगे तो फिर आपको पीडीएफ डाउनलोड करके आप कहीं पे भी पाँच दस रुपये दे करके वहाँ पे प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, पहले अपना आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन जैसे ही करेंगे तो होम पेज कुछ इस प्रकार से इनका ओपन होता है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं welcome to student portal. अब यहाँ पे आपको शो कर रहा है एक माय प्रोफाइल, दूसरा एग्जाम फॉर्म, तीसरा डाउनलोड फॉर्म, उनके बाद यहाँ पे download result, fee details, subject details, attendance details, उनके बाद डाउनलोड। डाउनलोड का सेक्शन में आप जो भी फॉर्म यहाँ से करेंगे वो आप यहाँ से देख सकते हैं। उनके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे हम होम वाला ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद जैसे हमको अभी देख लीजिए एग्जाम फॉर्म यहाँ पे फिलअप करना है, तो अब आपको क्या करना है, एग्जाम फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने फॉर्म भरने का ऑप्शन आ चुका है, फिल अप एग्जाम फॉर्म। अब यहाँ पे देखिए किसी किसी पर्सन में क्या होता है, जो भी स्टूडेंट यहाँ पे फिलअप किए हुए थे इससे पहले, उसका पार्ट थर्ड का अप्लाई के लिए यहाँ पे फॉर्म फिलअप नहीं खुल रहा है, फॉर्म फिलअप का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। इस पीरियड में आपको यहाँ पे देख सकते हैं थ्री स्टेप दिया गया है कि एग्जाम फॉर्म भरने की अंतिम तिथि समाप्त हो चुकी है, इसी वजह से नहीं आ रहा होगा, या आपका उपस्थिति नहीं हुआ होगा, या आप इंटरनल पेपर में मौजूद नहीं थे, इसी वजह से यहाँ पे आपका नहीं किया जा रहा है। अब इस पीरियड में आपको क्या करना है, अपने कॉलेज जा कर के वहाँ से अपने कॉलेज से संपर्क करना है। जैसे ही आप वहाँ पे बताएंगे कि मेरे पोर्टल पे नहीं शो कर रहा है फिलअप करने का ऑप्शन, तो वो आपको वहाँ से प्रोसेस कर देंगे और नया यूज़र आईडी और पासवर्ड भी बना करके आपको दे देंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको क्या करना है, फिलअप करना है। तो फिलअप करने के लिए यहाँ पे फिल अप एग्जाम फॉर्म पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ऑप्शन खुल चुका है, जिसमें यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर, रोल नंबर, उनके बाद यूनिवर्सिटी रोल नंबर, उनके साथ रजिस्ट्रेशन नंबर, उनके बाद यहाँ पे पेपर सारा दिखाया गया है जो कि gas P paper, six paper, seven paper, उनके बाद यहाँ पे प्रैक्टिकल का भी दो यहाँ पे जोड़ा हुआ है। अब इसमें यहाँ पे देख सकते हैं टिक मार्क करने के लिए बोला जाता है कि जिन छात्र छात्राओं का प्रथम खंड पास विथ ऑनर्स हो तथा द्वितीय खंड कम से कम प्रमोटेड हो तो ऐसे छात्रों को तृतीय खंड में परीक्षा प्रपत्र आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा आवेदन अमान्य माना जाएगा। अगर आप प्रथम खंड मतलब पार्ट वन में पास हैं तो यहाँ से आप भर सकते हैं, अगर सेकेंड में प्रमोटेड हैं फिर भी आप भर सकते हैं। अगर इस पीरियड में ना ही पास है ना ही कुछ तो आप यहाँ से फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते। अगर फिलअप अगर फिलअप आप कर भी देते हैं तो आपका वो अमान्य होगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से टिक मार्क कर लेना है। टिक मार्क करने के बाद यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सेव रिकॉर्ड सक्सेसफुली शो करेगा। उनके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको स्टूडेंट कोर्स डिटेल्स ये सभी आपको शो करेंगे। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से प्रीवियस कर लेना है। प्रीवियस प्रीवियस करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से होम वाला ऑप्शन पे क्लिक करके होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है तीन नंबर में डाउनलोड फॉर्म का। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, देख सकते हैं आपका फॉर्म फिलअप हो चुका है। अब यहाँ पे आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप यहाँ पे इसे ओपन करके देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा सारा कुछ डिटेल्स फिलअप हो गया है। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों की ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल नया सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलता है आप लोगों से नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।